नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube channel arjun teach point में स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ बिहार बोर्ड का हिंदी बुक, वही पाठ संख्या एट, काव्य खंड। बहुत ही सुंदर कविता ये है। ये कविता का शीर्षक जो है एक वृक्ष की हत्या। यह कविता जो है काटे गए पेड़ पर चर्चा किया गया है। इस कविता को लिखने वाले कवि है कुंवर नारायण जी। कुंवर नारायण जी बहुत ही अच्छे ढंग से इस कविता में आज की दशा जो होती है पेड़ काटने पर, पेड़ काटने से क्या-क्या होता है, उस पर चर्चा किए हैं। आइए इस कविता का अर्थ समझाने की कोशिश करते हैं, आप लोग ध्यानपूर्वक समझिएगा। क्या है, अब की घर लौटा तो देखा वह नहीं था, वही बूढ़ा चौकीदार वृक्ष जो हमेशा मिलता था घर के दरवाजे पर तैनात। पुराने चमड़े का बना उसका शरीर, वही सख्त जान, झुड़ियोदार खुरदुरा तना मैला कुचला, राइफल सी एक सूखी डाल, एक पगड़ी फुल पत्तीदार, पाँव में फटा पुराना जूता, चरमराता लेकिन अखड़ा बलबूता। बहुत ही सुंदर कविता है। देखिए, अब की घर लौटा तो देखा वह नहीं था, मतलब कवि जो हैं अपने घर जब जाते थे, ऑफिस में काम करके अपने घर जाते थे, तो हमेशा जो है इनके घर के दरवाजे पर एक पेड़ मिलता था, लेकिन आज जो है वह पेड़ नहीं दिखा। इसीलिए बोल रहे हैं कवि, अब की घर लौटा तो देखा वह नहीं था। कौन नहीं था? वही बूढ़ा चौकीदार वृक्ष जो हमेशा मिलता था घर के दरवाज़ा पर तैनात। मतलब घर के दरवाजे पर तैनात रूप से वह पेड़ रहता था। बहुत पुराना पेड़ था, इसीलिए इसको बूढ़ा चौकीदार की तरह दिखाया गया है। हमेशा घर के दरवाजे पर तैनात रहता था, लेकिन आज नहीं मिला। फिर क्या है, पुराने चमड़े का बना उसका शरीर, वही सख्त जान। देखिए, पुराना चमड़ा मतलब वह पेड़ बहुत ही पुराना था, उसका जो चमड़ा था यानी छाल खाल जो भी पेड़ का होता है वो सब पुराना हो गया था, लेकिन फिर भी वही सख्त जान, पुराना होने के बावजूद में उसमें जान यानी जीवन जान जो है वो बहुत ज़्यादा था। वही सख्त जान मतलब जो पहले था वही अभी है। झुड़ियोदार खुरदुरा तना मैला कुचला, देखिए यानी ऐसा था एकदम झुड़ियोदार की तरह था, और उसका जो तना था वो मैला कुचला था। मतलब तना देखिए पुराना पेड़ हो जाता है तो थोड़ा सा जो पेड़ का तना है वो माने गंदा जैसा दिखता है, इसीलिए कहा जा रहा है कि झुड़ियोदार खुरदुरा तना मैला कुचला, पूरा पेड़ जो है झुड़ियोदार की तरह था और उसका तना जो है मैला कुचला के जैसा था। राइफल सी एक सूखी डाल, एक पेड़, उस पेड़ में एगो सूखी डाल थी, वह डाल जो है एकदम जैसे राइफल रखता है चौकीदार उस तरह का लगता था कि एक पेड़ जो है उस पेड़ में एक ए, क्या है तो राइफल है।
एक पगड़ी फूल पत्तीदार, उसका फूल माने फूल और पत्ता ऐसा घिरा हुआ था जैसे मानो पगड़ी बांधे हुए हैं। पाँव में फटा पुराना जूता, माने पैर उसका जो जड़ है ऐसा फैला हुआ था जैसे मानो कि फटा पुराना जूता पहने हुए। चरमराता लेकिन अखड़ बलबूता, और पुराना होने के बावजूद में वह पेड़ चरमराता है, अखड़ता है। यानी इस पेड़ की जो तुलना है एक चौकीदार के जैसे किया गया है। जैसे चौकीदार कैसे होता है, तो पुराना होता है और उसका, उसके पास एक वो राइफल होती है, एक पगड़ी होता है, पुराना जूता पहने हुए रहता है, फिर भी अखड़ता है। ठीक उसी प्रकार पेड़ के बारे में बताया गया कि पेड़ जो है उसका शरीर पुराना चमड़ा का बना हुआ है, लेकिन जान वही है, और उसका जो तना है वो मैला कुचला जैसा हो गया है, देखने में ऐसा लगता है झुर्रियोदार की तरह लगता है। एक वो सूखी डाल है, जैसे चौकीदार रखता है एक राइफल, उसी तरह से इसके पास भी एक राइफल है, यानी सूखी डाल है जो राइफल की तरह लगता है। और जो फूल पत्ती है वो ऐसा लगता है जैसे पगड़ी बांधे हुए हैं। और जड़ जो ऐसा है लग रहा है कि पाँव में फटा पुराना जूता, फिर भी अखड़ता है, फिर भी अखड़ बलबूता मतलब अखड़ता है, अपना बल जो है वो दिखाता है। ठीक उसी प्रकार दिखाता है कौन, चौकीदार। इसीलिए चौकीदार से तुलना किया गया इस पेड़ को। इस तरह से यहाँ तक हुआ। आगे देखिए फिर क्या कहा जा रहा है, धूप में बारिश में गर्मी में सर्दी में हमेशा चौकन्ना अपनी खाकी वर्दी में। देखिए कितना बढ़िया दिखाया गया है कि वह पेड़ जो है चाहे धूप पड़े, चाहे गर्मी पड़े, चाहे बारिश पड़े, लेकिन हमेशा एकदम चौकन्ना रहता है कि कोई मतलब दुश्मन ना आ जाए। जिस प्रकार चौकीदार जो है हर मुसीबतों का सामना करता है, उसी प्रकार यह पेड़ भी है, धूप हो चाहे बारिश हो चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, हमेशा चौकन्ना रहता है अपनी खाकी वर्दी में, माने जिस रूप में है पुराने चमड़े में, वो एकदम हमेशा चौकन्ना रहता है। फिर क्या है, दूर से ही ललकारता कौन, मैं जवाब देता दोस्त, और पल भर को बैठ जाता उसकी ठंडी छाँव में। कहने का मतलब है कि जब कभी उस रास्ते से गुजरते हैं तो पेड़ जो है चिल्लाता है, ललकारता है वहीं से कि कौन आ रहे हो, तो कभी जवाब देते कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, यानी दुश्मन नहीं हूँ। जब दोस्त का रिश्ता हो जाता तो उसके माने ऑफिस से जब लौटते हैं तो उनकी उस पेड़ की ठंडी छाँव में कुछ देर के लिए कभी बैठ जाता है। फिर कहता है, दरअसल शुरू से ही था हमारे अंदेशों में कहीं एक जानी दुश्मन। देखिए यहीं से कविता का मोड़ नया ले लेता है कि हकीकत में ऐसा था कि यही हमारे आसपास ही ऐसे लोग थे जो इस पेड़ का जानी दुश्मन थे। अंदेशों में मतलब हम देखे नहीं थे, लेकिन छिपा हुआ एगो दुश्मन था जो आज पेड़ को क्या किया, काट दिया। ठीक है, यहीं से कवि जो है नया मोड़ लेते हैं। आगे देखिए, वही कवि कहते हैं, इस तरह से अगर पेड़ कटते जाएगा तो पूरा दुनिया तबाह हो जाएगा। अब यहाँ से एक मेन मतलब महत्व बतलाते हैं कि पेड़ को कटने से क्या होगा, क्या देश की स्थिति होगी। आइए क्या कहते हैं कि घर को बचाना है लुटेरों से, शहर को बचाना है नादिरों से, और देश को बचाना है देश के दुश्मनों से। यानी कवि कहते हैं कि देखिए, घर को लूट लेगा लुटेरा अगर नहीं बचाइएगा तो। घर को बचाइए, किससे बचाइए? लुटेरों से। शहर को बचाना है नादिरों से। देखिए, शहर को जैसे नादिर शाह आक्रमणकारी था जो हमारे देश पर आक्रमण किया था, तो शहर को बचाना है किसको से? नादिरों से। और देश को बचाना है किससे? तो देश के दुश्मनों से। इतना ही नहीं, फिर कहते हैं बचाना है, क्या बचाना है? नदियों को नाला हो जाने से, हवा को धुआं हो जाने से, खाने को जहर हो जाने से। यानी नदी जो है, आज ये पेड़ पौधे कट गए हैं, जिसके वजह से नदियाँ नाला में परिवर्तित हो जा रहा है, इसलिए नदी को नाला बनने से बचाना है। हवा जो है धुआँ में परिवर्तित हो जा रहा है, प्रदूषण फैल जा रहा है, तो हवा को धुआँ से होने से बचाना है। और आज जो आप खाना खा रहे हो, खाना जहर के समान हो जा रहा है, तो खाने को जहर होने से बचाना है। इस तरह से कवि जो है नदी, हवा, खाना सबको बचाने की बात करता है। यही नहीं, और देखिए क्या कहता है, बचाना है जंगल को मरुस्थल हो जाने से और बचाना है मनुष्य को जंगल हो जाने से। देखिए, एक समय था कि पूरा देश में हर जगह पेड़ पौधे दिखाई देते थे, यानी पेड़ पौधे की जंगल हुआ करता था, लेकिन आज पेड़ पौधे समाप्त हो गए हैं और खाली आदमी ही आदमी दिखता है, अर्थात मनुष्यों का जंगल हो गया है। वही कवि कहते हैं कि जंगल को मरुस्थल हो जाने से बचाना है और मनुष्य को जंगल, कहीं ये ना हो जाए कि मनुष्य जंगल बन जाए, तो मनुष्य को जंगल हो जाने से बचाना है। इस प्रकार कवि जो है मतलब आने वाली जो स्थिति होने वाली है पूरा विश्व की, उस पर कवि चेतावनी करता है कि अभी से अगर आप नहीं संभलिएगा तो आने वाले समय में बहुत कठिनाइयों की सामना करना पड़ेगा। इस तरह से अभी से ही आप संभल जाइए। यह कविता एक पेड़ कट जाने से नहीं है, यानी ऐसे ऐसे कितने पेड़ कट रहे हैं, यानी कवि जो है इस पेड़ कटने के बहाने पूरी दुनिया को एक सच्चाई आईना दिखाने का प्रयास किया है। कैसा लगा यह वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.